परमेश्वर को जानना और उसके अनुसार चलना, परमेश्वर यही सिखाता है, कलीसिया यही सिखाता है। Praise the Lord. आज का जो वचन मैं आपके लिए लेकर आया हूं, परमेश्वर ने जो मेरे मन में डाला है, वो वचन हमें बताता है कि हमें किस तरीके से मसीह जीवन को जीना है, हमें किस तरीके से परमेश्वर के अनुसार चलना है। हालेलुया। आज इस वचन में आप जानेंगे कि हम क्या-क्या गलतियां करते हैं, हम कौन सी चीजें नहीं करते हैं, हमें कौन सी चीजें करनी चाहिए और परमेश्वर क्या चाहता है। मैं आपसे फिर कहता हूं, इस अंतिम समय में हमें बहुत ही ईमानदारी के संग मसीह जीवन जीना है, क्योंकि वो ईमानदार है, वो ईमानदार है और वो आपकी चाल को देखता है, वो हमारी गति को देखता है। चाहे कैसा भी एटमॉस्फेयर हो, चाहे कैसी भी विपत्ति हो, चाहे कैसा भी समय हो, हम किस तरीके से अपने जीवन को बिताते हैं। आज हम जानेंगे कि हमें किस तरीके से अपने मसीह जीवन को बिताना है। Praise the Lord. हम चुने हुए हैं और परमेश्वर का अभिषेक हमारे साथ है। हालेलुया। विश्वास करते हैं कितने लोग चुने हुए हैं? हालेलुया। ये बहुत जरूरी है कि हम विश्वास करें कि हम चुने हुए हैं। बोलिए, मैं चुना हुआ हूं। विश्वास के संग बोलिए, मैं चुना हुआ हूं। यस, इस चीज को कभी मत भूलिए, आप कौन हैं। मैं चुना हुआ हूं। आप समझते हैं इसका मतलब? और किसने चुना है आपको? परमेश्वर ने। Bible कहती है कि वो अपने अपने सत्य ज्ञान से, अपने ज्ञान के प्रकाशन के द्वारा उसने आपको चुना है। वो जानता है आपको चुनने से पहले, उसको आप, उसने आपको यूं ही नहीं चुन लिया। इसीलिए वो चाहता है कि हम भी उसे जाने। Praise the Lord. ये जो जीवन हमें मिला है ना मेरे भाई मेरी बहन, वो एक यात्रा के रूप में है। हम एक मसीह नई सृष्टि में जब हम आते हैं तो एक हमारी यात्रा जर्नी शुरू हो जाती है। हमें उस जर्नी को किस तरीके से चलना है, हमें उस जर्नी पर किस तरीके से पैर रखने हैं, हमें कदम बढ़ाना है। वो पुराना मनुष्यत्व जो क्रूस पर मारा गया वो खत्म हो गया। अभी हम उसको अपने अंदर लाने की कोशिश ना करें। हमें किस तरीके से अपने मसीह जीवन को चलाना है, किस तरीके से हमें अपने जीवन को देखना है, किस तरीके से हमें अपनी खुशियों को देखना है, किस तरीके से हमें अपने मुसीबतों को देखना है, अपने दुखों को देखना है, अपनी बीमारियों को देखना है।
पहले जब हमारे जीवन में बीमारियां आती थी तो हमारा देखने का नजरिया क्या था, और अब जब बीमारी आती है या संकट आता है तो हमारा देखने का नजरिया क्या है, ये जरूरी है। जब पहले बीमारी आती थी, जब हम मसीह को नहीं जानते थे, हम टेंशन में थे कि क्या होगा साहब, डॉक्टर ने बोल दिया कि साहब आप कुछ ही दिल के मेहमान हैं और आपका प्रॉब्लम है, आप ठीक नहीं हो सकते। हम उस सच को मानकर अपने जीवन को बिताते थे और चिंता में रहते थे। लेकिन Bible कहती है कि यीशु के कोड़े खाने से हम चंगे हो चुके हैं। इसलिए जब हम मसीह बनने के बाद हमारे जीवन में बीमारी आती है, संकट आती है, तो हम उसे कैसे देखते हैं, हम उसे कैसे देखते हैं? संकट तो आएंगे, लेकिन हमारे देखने का नजरिया अलग होना चाहिए। मसीह हमारे अंदर एक नया नजरिया पैदा करता है। परमेश्वर हमारे अंदर एक नया नजरिया पैदा करता है। इसलिए वो कहता है डरो मत। इसलिए वो कहता है कि मैं तुझ में हूं और तू मुझ में है। जब तू मुझसे जुड़ा रहेगा फल लाएगा, फलवंत हो जाएगा। Praise the Lord. इसलिए बहुत जरूरी है मेरे भाई, अगर हमारा नजरिया वही है जो यीशु मसीह में आने से पहले था, आप अभी तक यीशु को पहचाने नहीं। Praise the Lord. अब सोचिए, आपके पास जब नौकरी नहीं थी तो आप अपनी लाइफ को कैसे देखते थे? एक अलग नजरिया था। जब आपका पैसा नहीं था, नौकरी नहीं थी, सहारा नहीं था, कुछ नहीं था, तो आप अपनी लाइफ को कैसे देखते थे? लेकिन जैसे ही आपको नौकरी मिल गई, पचास हजार लाख रुपए की आपको नौकरी मिल गई, तब आप कैसे देखेंगे? यही है मसीहत। पहले आपके पास नौकरी नहीं थी, तब आप चिंतित थे, तब आप व्याकुल थे। Praise the Lord. तब आप डरे हुए थे। लेकिन जब आपको नौकरी मिल गई लाख रुपए की, तब आपके अंदर एक जोश आया, आपके अंदर एक आशा आई, आपकी चिंता चली गई। आप समझ रहे हैं मेरी बात? आपकी व्याकुलता चली गई।
मैं जो आपको समझाना चाहता हूं उसको समझिए। बीमार आप उस समय भी होते थे जब नौकरी नहीं थी, और बीमार आप आज भी होते जब नौकरी है, लेकिन उस समय आपका देखने का नजरिया अलग था और आज देखने का नजरिया अलग है। आमीन। आज आपको जानना होगा, आपको जानना पड़ेगा कि आप मसीह में कौन है, क्या दिया है यीशु ने आपको। उसने सिर्फ आपको क्रूस पर, क्रूस के द्वारा आपको पापों श्रापों से मुक्त नहीं किया। चार चीजें परमेश्वर ने आपको क्रूस के द्वारा दी हैं। चार चीजें। नंबर वन, उसने आपको पापों श्रापों से मुक्त किया है। नंबर दो, उसने अपनी आत्मा आपको दी है। नंबर तीन, उसने आपको नई सृष्टि बनाया में रचा है। नंबर चार, उसने आपको अपना पुत्र और पुत्री बनाया है। ये चार चीजें आपको क्रूस से मिली हैं और इन चार चीजों के साथ आपको चलना है। हेलो, इन चार चीजों के साथ अगर आप नहीं चलेंगे आप नहीं आगे बढ़ सकते। मुझे एक बताइए, कितने लोग मसीह में, कितने लोग आप रोज परिपक्व होना चाहते हैं? कितने लोग कि भाई मैं मैं रोज मजबूत होना चाहता हूं, रोज मैं अंदरूनी मन, म, मजबूती चाहिए मुझे, बाहरी नहीं। देखिए बाहरी जो आपका शरीर है ना, वो रोज कमजोर होता जाएगा क्योंकि आपकी रोज उम्र बढ़ रही है। अंदर से अगर आप मजबूत होना चाहते हैं, ये वचन आपके लिए। अगर आप अंदर से रोज मजबूत होना चाहते हैं, देखिए मैं आपको बताऊं, ये इच्छा है, आपकी इच्छा। आपकी इच्छा क्या है? जिस दिन आपने अपनी इच्छा जाहिर की कि प्रभु मैं रोज मनुष्यत्व, अपने अंदरूनी मनुष्यत्व को मजबूत करना चाहता हूं, मैं रोज परमेश्वर आपके करीब आना चाहता हूं, और ये इच्छा लेकर जब आप अपने जीवन को जिएंगे ना मेरे भाई मेरी बहन, आप देखिए आप परमेश्वर को अपने साथ खड़ा हुआ पाएंगे। और अगर आपकी इच्छा होगी कि बस दाल रोटी मिल जाए, पैसा मिल जाए, खर्चे पूरे हो जाएं और मैं मसीह में बना रहा हूं, कभी नहीं बने रहेंगे आप। आप सिर्फ नाम के मसीह होंगे। मैं आपको चैलेंज करता हूं, आज नहीं तो कल आप पीछे हट ही जाएंगे।
कुछ दिनों तक आप अपने आप को खींचेंगे आने के लिए, फिर पीछे हट जाएंगे, क्योंकि आप उस तरीके से जिंदगी नहीं जी रहे। आप पीछे हट जाएंगे। फिर आप दोष लगाएंगे पास्टर पर, कलीसिया पर, प्रभु पर, मेरा ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, लेकिन आप पीछे हट जाएंगे क्योंकि आप वो चाल नहीं चल रहे हैं। Praise the Lord. वो चाल आपको चलनी है, वो व्यवहार आपको रखना है, वो नजरिया आपको रखना है और रोज बढ़ना है। अगर आपके अंदर रोज बढ़ने की आकांक्षा नहीं है, अगर आपके अंदर रोज बढ़ने की प्यास नहीं है, धन्य है जो धार्मिकता के भूखे प्यासे हैं। अगर आप उसकी धार्मिकता के भूखे प्यासे हैं और अगर आपके मन में है कि नहीं मुझे रोज आगे बढ़ना है, चाहे मैं आधा कदम आगे बढ़ूं, मुझे बढ़ना है, आप देखिए आप क्या पाएंगे। आपकी बुद्धि खुलेगी, आपकी आत्मा को बल मिलेगा, आपके अंदर से निराशा निकल जाएगी, आप आशा में जिएंगे और एक अलग अद्भुत उत्साह आपके अंदर रहेगा, अद्भुत शांति रहेगी आपके अंदर। यीशु की शांति, उसने कहा था ना यूहन्ना चौदह का सत्ताईस में कि मैं तुम्हें अपनी शांति दिए जाता हूं। उसकी शांति क्या है पता आपको? यीशु की शांति क्या है? उसका सामर्थ, उसका अधिकार, उसकी ज्योति, उसका जीवन, उसकी शांति है जो वो आपको देकर जा रहा है। उसने अपने चेलों से कहा कि मैं तुम्हें अपनी शांति दिए जाता हूं, संसार की नहीं, अपनी। और Bible बताती है कि यीशु की शांति पता क्या है? उसका सामर्थ, उसका अधिकार, उसकी ज्योति, उसका दिया हुआ जीवन का स्वभाव। यह है उसकी शांति जो हमेशा आपके साथ रहती है। Praise the Lord. लेकिन हमें वो कब तक रहेगी? जब हम उसको अपने अंदर रखेंगे और उसके अनुसार चलेंगे। तो आज का वचन निकाल लीजिए पढ़ने के लिए, लूका आठ बाईस से पच्चीस के बीच में है। ये बहुत अच्छी एक, एक दृष्टांत है जिसके बारे में मैं आपको बताऊं। इस समय जो यीशु मसीह हैं वो अपने चेलों को गदरेनियों के शहर में लेके जाने वाले हैं।
और ये यात्रा है जिसमें सारे चेले एक नाव पे सवार होते हैं और यीशु मसीह उनको कहते हैं कि आओ हम झील के उस पार चलें। Praise the Lord. मैं विश्वास करता हूं कि आपने सुना होगा, आपने पढ़ा होगा, लेकिन आज जो मैं आपको बताऊंगा आप इसको समझ पाएंगे। आपके आपको लगेगा कि आज मैंने कुछ नया ही सीखा है। ये मैंने कई बार पढ़ा, हजार बार पढ़ चुका हूंगा मैं ये, लेकिन कल जो मुझे परमेश्वर ने प्रकाशन दिया इसका, वो अद्भुत है। हम लोग क्या हैं? हम लोग एक यात्रा में हैं, हम लोग गति में हैं। Praise the Lord, hallelujah. तो ये वचन पढ़ते हैं, हमारी बच्ची पढ़ेगी, ध्यान से समझने की कोशिश करिए। देखिए, एक भी वचन अगर आपके दिमाग से निकल गया आप इसको खो देंगे। चाहे टीवी जो जो देख रहे हैं, मैं उनसे भी कह रहा हूं कि ध्यान से इस वचन को समझने की कोशिश करिए। आप प्लीज अपने अपने हाथों में Bible लीजिए और कॉपी में लिख लीजिए जो जो मैं आपको बता रहा हूं। हालेलुया। प्लीज बेटा पढ़िए।
फिर एक दिन वह और उसके चेले नाव पर चढ़े
फिर एक दिन वो और उसके चेले नाव पर चढ़े।
और उसने उनसे कहा, आओ झील के पार चले।
हाँ, आमीन। उसने कहा, यीशु ने कहा, यीशु ने मुंह खोला, आओ हम कहां चले? झील के उस पार चले। आगे
अतः उन्होंने नाव खोल दी।
उन्होंने नाव खोल दी। हालेलुया।
पर जब नाव चल रही थी तो वह सो गया।
हाँ, वो सो गया। आगे,
और झील पर आंधी आई और नाव पानी से भरने लगी और वे जोखिम में थे।
हम्म, हाँ, हाँ,
तब उन्होंने पास आकर उससे जगाया और कहा, स्वामी, स्वामी, हम नाश हुए जाते हैं।
हाँ, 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 हाँ,
तब उसने उठकर आंधी को और पानी की लहरों को डांटा और वे थम गए और चैन हो गया।
हाँ, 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 आगे।
तब उसने उनसे कहा, तुम्हारा विश्वास कहाँ था? पर वे डर गए और अचंभित होकर आपस में कहने लगे, यह कौन है जो आंधी और पानी को भी आज्ञा देता है और वे उसकी मानते हैं।
आमीन, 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 हालेलुया। हम उस पिता, उस परमेश्वर को पूछते हैं जो कि आंधियों को आज्ञा देता है, जिसके हाथों में समय समय उसकी मुट्ठी भर है। Praise the Lord. वो इस ब्रह्मांड का रचयिता है। हम उसकी सेवा करते हैं, हम उसकी प्रार्थना करते हैं। Praise the Lord. ये जो दृष्टांत है, ये जो कहानी है, ये हमें बताती है कि चेले एक यात्रा पर निकले। Praise the Lord, hallelujah. देखिए, चेले कौन थे? चुने हुए थे। सबसे बड़ी चीज है, अगर हम पहला इसका पढ़ेंगे, तब एक दिन ऐसा हुआ कि वो और उसके चेले एक नाव पर चढ़ गए और उसने उनसे कहा, आओ झील के उस पार चलें। Praise the Lord, hallelujah. वो एक काम के लिए जा रहा है।
एक काम है उसके लिए, एक मिशन है यीशु मसीह के पास जिसके लिए वो जा रहा है, एक मिशन है जिसके पास जिसके लिए वो चेलों को लेकर जा रहा है। Praise the Lord, hallelujah. तो यहां पर इस दृष्टांत में देखते हैं सबसे बड़ी चीज क्या है? एकता। सबसे बड़ी चीज क्या है? एकता। इस पहला वचन में बताता है कि वो एक साथ चले। हेलो, हालेलुया। एकता हमारे लिए बहुत जरूरी है। हम जब एक बनकर एक मन और एक दृष्टिकोण के संग अपने जीवन को बिताएंगे, अगर हमारा मन और एक दृष्टिकोण, देखिए ये क्या सिखाता है हमें, कलीसिया क्या सिखाता है, कलीसिया क्यों हम एक साथ बैठते हैं? ताकि एक मन और एक दृष्टिकोण के संग हम अपने अपने जीवन को जीना है। ये प्रभु भोज हमें क्या दिखाता है? आज हमने प्रभु भोज लिया, प्रभु भोज क्या सिखाता है? एक मन एक दृष्टिकोण। हेलो, कैसे? आपने जिस मन से मैंने प्रभु भोज लिया उसी मन से आपने प्रभु भोज लिया, जिस दृष्टिकोण से मैंने प्रभु भोज लिया उसी दृष्टिकोण से आपने प्रभु भोज लिया। Praise the Lord. आपने भी उस रोटी को यीशु की देह समझकर ग्रहण किया, आपने भी उस लहू के प्याले को जो दाखरस था उसको लहू समझकर ग्रहण किया, और मैंने भी किया। और आपने भी वाचा में आप बंधे कि जब तक यीशु नहीं आएगा मुझे उसकी मौत का प्रचार करना है, और मैं भी उस वाचा में बंधा कि जब तक यीशु नहीं आएगा मुझे उसकी मौत का प्रचार करना है। हालेलुया। तो ये प्रभु भोज क्या दिखाता है हमको? कि एक ही मन और एक ही दृष्टिकोण के संग हमें चलना है। जब तक हमारा मन एक मन एक दृष्टिकोण नहीं होगा मेरे भाई, हम यीशु मसीह के कार्य को नहीं कर पाएंगे, हम नहीं समझ पाएंगे। हमारा अगर दृष्टिकोण अलग अलग है हम सफल नहीं हो पाएंगे, शैतान काम करेगा। कई चर्चेस में होता है ग्रुप बन जाते हैं, छह सात का ग्रुप इधर, छह सात का ग्रुप इधर। गलत है, बिल्कुल गलत है, ये वचन के खिलाफ है। हमें एक, हम एक देह हैं। सिर कौन है? यीशु मसीह। Praise the Lord. हम इस देह के अंग हैं। हमें एक मन एक दृष्टिकोण के संग चलना है। जब तक कलीसिया में एक मन एक दृष्टिकोण नहीं होगा, आप परमेश्वर के सामर्थ्य का ना उपयोग कर सकते हैं, ना उस वचन के द्वारा चल सकते हैं। इसलिए एक मन एक दृष्टिकोण, ये प्रभु भोज हमें बताता है, कलीसिया हमें बताती है, और इसीलिए यीशु मसीह को ने वो चेलों को अपने साथ लिया। Praise the Lord, hallelujah. कहां बिठाया? नाव पर बिठाया। Praise the Lord. और Bible कहती है जैसे ही नाव चलने लगी वो सोने के लिए चला गया।
इस चीज पर कई प्रचार हुए, मैंने कई प्रचारों को सुना है कि वो सोने के लिए चला चला गया, वो उनको जांच रहा था इसलिए सो रहा था, कि वो आ, मतलब क्यों चला गया, कई इस पे प्रचार हुए। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि वो क्यों चला गया। देखिए, जब उसने आपको चुना, अंत में जब हम वचन पढ़ेंगे तो देखेंगे जब चेलों ने उसको उठाया तो उसने लहरों को और तूफान को डांटा और क्या पूछा चेलों से कि तुम्हारा विश्वास कहां है। Praise the Lord. यानी कि चलने से पहले उसने विश्वास दिया था। Bible बताती है कि जब परमेश्वर आपको चुनता है तो आपको विश्वास का वरदान देता है, आपको अधिकार देता है। Praise the Lord, hallelujah. देखिए यहां पर अगर मैं एक वचन आपको पढ़ाऊं, जब चेलों को यीशु मसीह ने भेजा था, मत्ती दस एक का नौ और ग्यारह, मत्ती दस पढ़िए कि जब चेल बारह चेलों को यीशु मसीह ने भेजा था सेविकाई के लिए तो उन्होंने क्या दिया था। Hallelujah, praise the Lord. पूछिए मैथ्यू टेन वन।
फिर उसने अपने बारह चेलों को पास बुलाकर उन्हें अशुद्ध आत्माओं पर अधिकार दिया कि उन्हें निकाले और सब प्रकार की बीमारियों और सब प्रकार की दुर्बलताओं को दूर करे।
हाँ हाँ, Praise the Lord. फिर उसने बारह चेलों को बुलाकर अधिकार दिया। ध्यान दीजिए इस मेरे तो देखिए, हालेलुया। यहां भी आप देखेंगे एकता, यूनिटी देखेंगे आप। बारह को एक साथ क्यों बुलाया उसने? कभी सोचा आपने? बारह को एक साथ क्यों बुलाया? बारह को क्यों बुलाया एक साथ? क्योंकि अगर कोई पहला कमजोर बने तो दूसरा उसे संभाले, अगर कोई तीसरा भूले तो चौथा उसे संभाले। Praise the Lord, hallelujah. शैतान अगर आपके जीवन में काम कर रहा, आपकी बुद्धि बंद कर रहा, तो आपका पड़ोसी जो है वो आपका जो भाई है, जो आपकी बहन है, जो मलीसी जो मसीह में है, वो आपको संभाले, वो आपको मजबूत करे। इसलिए बारह को उसने एक साथ बुलाया और बारह को एक साथ उसने अधिकार दिए। हेलो, आप लोग समझ रहे हैं? हाँ के ना? Praise the Lord. अगर आप समझ रहे हैं तो इसको समझिए कि हमें परमेश्वर अधिकार क्यों देता है, क्यों वचन हमें बताता है। ये हमारी ड्यूटी है कि हम एक मन एक दृष्टिकोण के संग एकता में रहें, ताकि हम अपने कमजोर भाई बहनों को संभाल सकें, ले सकें अपने साथ। नौ और ग्यारह पढ़ो उसको, नौ और ग्यारह। उसने अधिकार दिए यहां पर, और उसने क्या कहा पूछिए,
अपने पटुकों में न तो सोना, न रूपा और न तांबा रखना।
अपने पास ना सोना ना रूपा ना चांदी रखना।
मार्ग के लिए न झोली रखो,
मार्ग के लिए ना झोली रखो,
न दो कुर्ते, न जूते और न लाठी लो, क्योंकि मजदूर को उसका भोजन मिलना चाहिए।
ना दो कुर्ते, ना जूते और ना लाठी लो। Praise the Lord, hallelujah. ये अधिकार के साथ परमेश्वर ने क्या दिया? यीशु मसीह ने उनको हिदायत दी, आज्ञा दी कि ना अपने संग सोना रखो, ना चांदी रखो, ना पैसा रखो। क्यों? कभी सोचा कि उनको जरूरत नहीं थी क्या? लेकिन यीशु नहीं चाहता है कि हम इन चीजों पर अपना ध्यान डाइवर्ट करें। क्यों मत रखो? क्योंकि तुम जिस काम के लिए जा रहे हो, तुम्हारा मन परमेश्वर की उपस्थिति में रहे, तुम्हारे अंदर उद्देश्य जो है वो परमेश्वर की सेवा का हो, और तुम परमेश्वर की सेवा कर रहे हो अपनी परमेश्वर की आत्मा के द्वारा। ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। पैसा रखना बुरा नहीं है, अपने पास पैसा, लेकिन हमारा ध्यान ना जाए उस तरफ। इसलिए यहां पर यीशु मसीह ने उनको हिदायत दी कि अपने संग सोना चांदी मत रखना, ताकि तुम्हारा ध्यान ना जाए। तुम्हारा ध्यान होना चाहिए परमेश्वर के उस अधिकार पर, यीशु के उस सामर्थ्य पर, यीशु के उस ज्ञान पर जो यीशु ने आपको दिया है। और उसके बाद परमेश्वर चाहता है, यीशु चाहता है कि आप जाने कि आपको रोटी देने वाला कौन है? प्रभु। आपको जीवन में आशीष देने वाला कौन है? प्रभु। और आप उसके महत्व को समझें, आप उसकी कीमत को समझें। Praise the Lord. तो यहां पर क्या बताया गया कि जब चेले नाव में चढ़े तो उनके पास अधिकार था, उनके पास विश्वास का वरदान था। हमें जब परमेश्वर ने चुना है तो हमारे पास वरदान है, हमारे पास वो अधिकार है। जिस तरह चेले नाव में चले, हम भी मसीह बनकर परमेश्वर की नाव में बैठ चुके हैं। कितने विश्वास करते हैं? हेलो, कितने विश्वास करते हैं कि हम उस नाव में बैठ चुके हैं जो मंजिल की तरफ बढ़ रही है? हम उस नाव में बैठ चुके हैं। जिस तरीके से यीशु मसीह ने अपने चेलों को नाव में बिठाया था, हमें भी परमेश्वर ने, यीशु मसीह ने शुद्ध करके एक नाव में बिठा दिया है, और वो नाव यीशु मसीह की ओर जा रही है। Praise the Lord, hallelujah. और Bible कहती है कि वो जो नाव है, जैसे ही वो नाव चलने लगी, यीशु मसीह सो गया। बहुत से लोगों को, प्रचारों को बहुत ही आपत्ति है कि यीशु मसीह क्यों सो गया। मैं आज आपको बताता हूं यीशु मसीह क्यों सो गया। जैसे मैंने आपको बताया कि उसने आपको अधिकार दिया, उसने अपना सामर्थ्य दिया, प्रेज़ the Lord, विश्वास का वरदान दिया। यीशु मसीह ने क्रूस के द्वारा आपको सब कुछ दे दिया है। इफिसियों एक का तीन पढ़िए, आपको सब कुछ दे दिया है।
मैं आपके आपसे बात करना चाहता हूं, मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूं। आप सब लोग यहां पर बैठे हैं, कभी ना कभी आप किसी ना किसी अपने भाई बहन रिश्तेदार को ट्रेन में छोड़ने के लिए गए होंगे। गए होंगे कि नहीं गए? Praise the Lord. अपने माँ बहनों को, भाई बहनों को ट्रेन में छोड़ने गए कि नहीं गए? हाँ कि ना? छोड़ने के गए होंगे ना। अब जब आपने अपने भाई, अपनी बहन, अपनी पत्नी को, अपने पति को ट्रेन में बैठा दिया, तो आपने क्या उसे दिया हाथ में? टिकट, जो कि अधिकार को बताता है। Praise the Lord, hallelujah. और उसे आपने पैसा दिया, सामर्थ्य दिया। Hallelujah, praise the Lord. और आप जब तक ट्रेन नहीं चल रही है तब तक आप उसके साथ खड़े हुए बातें कर रहे हैं। जैसी ट्रेन शुरू हुई, आप क्या उसके साथ जाएंगे? हेलो, ट्रेन चली जाएगी, आप पीछे रह जाएंगे। Praise the Lord, hallelujah. परमेश्वर यीशु मसीह ने चेलों को नाव पर चढ़ाया, उनको अधिकार दिया, विश्वास का वरदान दिया और उनको आशीष दी, और वो सोने चला गया क्योंकि उसका कोई काम नहीं रह गया था। प्रभु का हमारे जीवन में हम प्रभु को ढूंढते हैं, हम अपने अधिकार को नहीं ढूंढते हैं। हेलो, प्रॉब्लम कहां है? परमेश्वर ने हमें सब कुछ दे दिया है। आप परमेश्वर का हमारे जीवन में कुछ, यीशु मसीह ने चेलों को नाव पे चढ़ा दिया, नाव चलने लगी, उनको अधिकार दिया, सामर्थ्य दिया, विश्वास का वरदान दिया और सोने के लिए चला गया क्योंकि उसका काम ही नहीं है कुछ। अभी काम आपका है, अभी काम हमारा है इस नाव में चलते हुए आगे तक बढ़ने का। Praise the Lord. अभी यीशु का काम नहीं है। क्रूस पर उसने हमें पवित्र किया, शुद्ध किया, पापों शापों से मुक्त करके उसने सब कुछ दे दिया हमें। इफिसियों एक का तीन पढ़िए बेटा।
हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो कि उसने हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीष दी है।
हाँ, दी है। हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद कि उसने हमें मसीह में, यीशु मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आशीषें दी हैं, दे दी हैं उसने, देने वाला नहीं है। अब हमें उन आशीषों के साथ चलना है। Praise the Lord. हमें उन आशीषों को यूज करना है, हमें उस अधिकार को यूज करना है। जिस तरीके से आप ट्रेन में बैठ गए, ट्रेन की सीट आपको मिल गई, टिकट आपके हाथ में है, अब ट्रेन में आपको बैठना है। अगर मैं बैठाने के लिए गया हूं तो आप मुझे फोन नहीं करेंगे, पंखा नहीं चल रहा है, पंखा चलाएंगे आप, स्विच ऑन हो जाएगा, पंखा चलेगा।
आप समझ रहे कि नहीं? आपको अपने अधिकार का उपयोग करना है। ट्रेन में बैठे हुए सीट है, सीट को लंबा करके आपको सोना है, अधिकार है वो आपका। आप पूछेंगे नहीं फोन करके कि पास्टर मैं बैठ गया हूं, अब मेरा नींद है, अब मुझे आपका नींद आ रही है, क्या सो जाऊं, क्या मैं सीट को लंबा कर सकता हूं? पूछेंगे क्या? जो चढ़ाने वाला चला गया उसने आपको टिकट दे दिया, अब आपकी टिकट है, ये सीट है, इस सीट को आपको यूज करना है। बैठिए, सोइए या खड़े रहिए, आपके ऊपर है। Hello, praise the Lord. लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि हम समझते हैं कि हमें हर समय यीशु मसीह को पूछना है, यीशु मसीह को पूछना है। पूछना तो है, हर समय हम यीशु मसीह को बुलाना है, यीशु मसीह, यीशु मसीह मेरी सीट लंबी कर दीजिए, यीशु मसीह पंखा ऑन नहीं हो रहा है, ऑन कर दीजिए। हेलो, आप समझ रहे हैं? यीशु मसीह आपको दे चुका है, सारी आशीषों से आपको युक्त कर चुका है। चेलों ने क्या किया कि साहब आओ, उसने क्या कहा, झील के उस पार, उसने आपको एक उद्देश्य दिया। हमें परमेश्वर ने मसीह बनाकर, जब हम विश्वासी बने, जब हम मसीह बन गए, तो हमें एक उद्देश्य दिया, हमें एक आशा दी कि हमें यीशु मसीह के आगमन का इंतजार करना है। हमें यीशु मसीह के आगमन का इंतजार करना है और उस आशा के संग जीना है जो यीशु मसीह पर हमने लगाई है। Praise the Lord, hallelujah. Bible में तीन तरीके के मुकुट के बारे में बताया गया है, जीवन का मुकुट, धार्मिकता का मुकुट और महिमा का मुकुट। जीवन का मुकुट क्या कहलाता है? जीवन का मुकुट उसको मिलता है जो धैर्य रखकर अंत तक विश्वास में स्थिर रहता है। जो यीशु के आने तक विश्वास में स्थिर रहता है उसको जीवन का मुकुट मिलता है। धार्मिकता का मुकुट किसको मिलता है? जो यीशु के आने को प्रिय जानता है। धार्मिकता का मुकुट किसको मिलता है? जो यीशु के आने को प्रिय मानता है कि यीशु आने वाला है, रोज इंतजार करता है, जो यीशु के आगमन को प्रिय मानता है। और महिमा का मुकुट किसे मिलता है? जो अपने झुंड की रखवाली करता है, जो अपने झुंड के लिए समय देता है, जो अपने झुंड के लिए तड़पता है, जो अपने झुंड को आगे लेकर जाता है, उसको महिमा का मुकुट मिलता है। ये तीन मुकुट हैं Bible में। Praise the Lord, hallelujah. लेकिन उसके ऊपर क्या है? ये अधिकार। इसलिए उसने कहा किया कि आओ हम झील के उस पार चलें। हेलो, हमें झील के उस पार जाना है।
आप झील के उस पार कब जाएंगे? आप कब जाएंगे? जब आपके पास उद्देश्य होगा कि यस मुझे झील के उस पार जाना है। आप झील के उस पार कब? आपको पता है एक सच्चा मसीह कौन है? एक सच्चा मसीह कौन है? जो दिन में चार चीजें करता है वो सच्चा मसीह है। मैं आपको बता दूं, लिख लीजिए आप। एक सच्चा मसीह वो है जो दिन में चार चीजें हैं। अगर आप रोज ये चार चीजें नहीं करते हैं, आप सच्चे मसीह नहीं हैं। पहला, प्रार्थना करना। और मैंने आपको बताया हुआ है कि आपको कम से कम दिन में चार बार प्रार्थना करनी चाहिए। हर दो घंटे के बाद जैसे आप कुछ खाते हैं उसी से पंद्रह मिनट के लिए प्रार्थना करिए। घुटने टेकिए, पंद्रह मिनट प्रार्थना करिए, दिन में चार बार। मत दो घंटे प्रार्थना करिए। जैसे आप हर दो घंटे के बाद कुछ खाते हैं, हर दो घंटे के बाद पंद्रह मिनट प्रार्थना करिए। तो पहला काम क्या है? प्रार्थना कर रहे हैं। दूसरा क्या है? Bible पढ़ना, वचन पढ़ना। अगर आप रोज वचन नहीं पढ़ते और मनन करना, अगर आप वचन को पढ़कर मनन नहीं करते हैं, आप मसीहत को नहीं लेके चल सकते हैं। आप परिपक्व नहीं होंगे, आप मजबूत नहीं होंगे। आप कुछ भी कर लीजिए, आपको मजबूती नहीं मिलेगी। आप कहीं ना कहीं शैतान के बहकाए में आएंगे, आप कहीं ना कहीं पीछे हटते जाएंगे। मैं आपको चैलेंज करता हूं, ये चार चीजें एक मसीह के लिए रोज करना जरूरी है। पहला है प्रार्थना करना, जो दिन में चार बार आपको करनी है, पंद्रह पंद्रह मिनट के लिए, कोई बड़ी बात नहीं है, आप कर सकते हैं। दूसरा है Bible पढ़ना, वचन पढ़ना, और जो आप वचन पढ़ें उसको मनन करिए। और इसके संग अगर आप ऐड कर सकते, ऐड करिए कि जो चर्च में पास्टर आपको सिखाते हैं उसको भी मनन करिए, उसको भी मनन करिए कि आज पास्टर ने संडे को क्या सिखाया था। ये पूरे वीक मनन करिए, एक एक वचन को लेकर मनन करिए। Praise the Lord, hallelujah. पहला क्या था? प्रार्थना करिए। दूसरा Bible पढ़ना। तीसरा क्या है? संगति में रहना। सिर्फ संडे की संगति नहीं है, संगति जरूरी है। आपकी संगति क्या है? Bible कहती है पहला कुरिन्थियन पंद्रह का तैंतीस कि आप भ्रष्ट अच्छे अच्छे जो लोग हैं, अगर आपकी संगति भ्रष्ट है तो आपको अच्छे कर देती है। पढ़ो बेटा एक पंद्रह का तैंतीस, पहला कुरिन्थियन पंद्रह का तैंतीस पढ़िए।
पहला कुरिन्थियन पंद्रह का तैंतीस, धोखा ना हो, हाँ धोखा ना खाओ, बुरी संगति अच्छे चरित्र को बिगाड़ देती है। बुरी संगति अच्छे चरित्र को भी बिगाड़ देती है, इसलिए आपके लिए संगति जरूरी अच्छी है। और चौथा है गवाही देना। अगर आप मसीह बनकर गवाही नहीं देते हैं रोज, आप में उन्नति नहीं होगी, आपकी आत्मिक उन्नति नहीं होगी। आप सुसमाचार बाट नहीं बांटते हैं, गवाही दीजिए। यीशु मसीह आपका प्रभु है, अंगीकार करिए, बहुत जरूरी है। ये चार चीजें अगर आप नहीं करते हैं तो आप मसीह में आगे नहीं बढ़ सकते हैं। जैसे मैंने लॉकडाउन में अपनी बहनों को बोला हुआ था और हमारी सारी बहनें रोज किसी ना किसी घर में प्रार्थना करती थी जाकर। अभी भी करिए, अगर आपको प्रार्थना की जरूरत है हमें बताइए। आप एक रोज अपने घर में आप संगति में रहिए, प्रार्थना जरूरी है, Bible का वचन जरूरी है, मनन करना जरूरी है और गवाही देना जरूरी है। चार चीजें आप अगर नहीं करते हैं, मैं आपको लिख के देता हूं, आप मसीहत की जिंदगी नहीं जी पाएंगे। आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों आप पीछे चले जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप मजबूत हो रोज, अगर आप चाहते हैं कि आत्मिक रूप में आप रोज बढ़ें, और इसके लिए कोई नहीं कि साहब मैं बारह घंटे काम करता हूं तो मैं कैसे करूंगा, आप हमेशा हर ये काम कोई बड़ा नहीं है, आप कहीं भी काम करते करते कर सकते हैं। ये बहाने हैं, मैं काम करता हूं इसलिए Bible कैसे पढ़ूं, Bible रखिए अपने पास, आप पढ़ सकते हैं, समय मिलेगा, परमेश्वर देगा। आप काम करते करते मनन करते हैं। मैं Bible को चलते फिरते मनन करता हूं, मैं गाड़ी चलाते हुए Bible को मनन करता हूं, जो मैंने वचन पढ़े हैं उसको मैं मनन करता हूं, मनन करता हूं। आप इसकी हैबिट डालिए, क्योंकि आप जब चल रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, यानी खाली समय है, कोई ना कोई विचार तो आपके अंदर आ रहा है ना, कोई ना कोई तो विचार आपके अंदर आ रहा है, इसकी बुराई, उसकी बुराई, ये क्या, वो क्या, मेरा क्या होगा, मेरे पति क्या होगा, ये सारे विचार आ रहे हैं ना। उस समय उन विचारों को निकालिए, मनन करिए वचन को, उन वचनों को अपने अंदर लेकर आइए। काम कर रहे हैं आप, खाना बना रही हैं, वचन को मनन करिए, वचन के बारे में सोचिए, यीशु के करीब जाइए। ये चार चीजें आपको रोज करनी है अगर आपको आत्मिक उन्नति चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं रोज बढ़ूं, वचन में बढ़ूं और एक मसीह जीवन जीऊं। पहली प्रार्थना, दूसरा वचन पढ़ना, तीसरा संगति और चौथा गवाही। संगति सिर्फ कलीसिया की नहीं है, संडे के बाद भी पूरे छह दिन जो है आपकी संगति किसके साथ है वो बहुत जरूरी है। इसलिए संगति करिए उन लोगों के साथ जो प्रभु में है। Praise the Lord. तो यहां पर इसने क्या कहा, यीशु मसीह ने क्या कहा, आओ हम झील के उस पार चलें। अतः उन्होंने नाव खोल दी। Praise the Lord. जैसे ही परमेश्वर आपको दर्शन देता है कि आपको कहां जाना है, आप बंधनों से आजाद हो जाते हैं। Praise the Lord. जैसे ही परमेश्वर आपको देता है कि आपको करना क्या है, जैसे ही आपको मोटो मिल जाए, आपको लगता है कि मुझे क्या करना है इस संसार में रहते हुए, मुझे क्या करना है। एक आदमी है, मसीह है, वो सोचता है कि मैं किसके लिए मसीह हूं, मैं विश्वासी हूं, मुझे क्या करना है। आप परमेश्वर से पूछिए, परमेश्वर ने आपको चुना है। यूहन्ना पंद्रह का सोलह कहता है कि तुमने मुझे नहीं चुना, मैंने तुम्हें चुना और चुना और चुनकर नियुक्त किया ताकि तुम फल लाओ। Praise the Lord, hallelujah. और इफिसियों एक सत्रह अठारह में पौलुस हमें प्रार्थना सुना सिखाता है कि हे पिता परमेश्वर, अपनी पूर्ण पहचान में मुझे ज्ञान और प्रकाशन की आत्मा दीजिए, मेरे मन की आंखों को ज्योतिर्मय कर दीजिए ताकि मैं तेरी बुलाहट की आशा को जान सकूं, तेरी बुलाहट की आशा को जान सकूं। और पहला पतरस दो का नौ क्या कहता है, पढ़िए बेटा, पहला पतरस दो का नौ, जल्दी पढ़िए बेटे, जल्दी पढ़िए। पहला पतरस दो का,
पर तुम एक चुना हुआ वंश,
परंतु तुम एक चुना हुआ वंश हो, राजकीय याजकों का समाज हो, एक पवित्र प्रजा और परमेश्वर की निज संपत्ति हो, जिससे तुम उसके महान गुणों को प्रकट करो जिसने तुम्हें अंधकार से अपनी ज्योति में बुलाया है। हमारा काम क्या है? हेलो, उसके महान गुणों को प्रकट करना। मैंने अभी आपको क्या बोला, एक मसीह का काम क्या, चारों में से एक काम क्या है, गवाही देना। उसके महान गुणों को प्रकट करना है कि मेरा पिता है कौन। ये आपको रोज प्रकट करना है संसार के सामने जहां आप काम कर रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप अंदरूनी मनुष्यत्व करें, अगर आप चाहते हैं कि आप मजबूत हो जाएं और दिन पर दिन आप मजबूत होते जाएं, आपको ये चार काम करने पड़ेंगे। हो सकता है शुरू में आप ना कर पाए, शैतान आपको रोके, आपको आलस कराए, आपको नींद आने लग जाए, आने मुंह पे छींटे मारिए। Praise the Lord.
क्योंकि परमेश्वर ने हमें जो अधिकार दिया है वो ईश्वरीय सामर्थ्य से परिपूर्ण है। हम उस अधिकार के संग अगर हम ये चार काम नहीं कर पाएंगे, उस अधिकार का उपयोग नहीं कर पाएंगे हम। आज हमारे बच्चे ने शपथ ली, प्रेज the Lord. क्या है? दूसरा दूसरा कुरिन्थियों दस का चार पढ़िए, चार और पांच। हमारा मलयुद्ध, हालेलुया, पढ़िए बेटे जल्दी पढ़िए, दस का चार।
क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार शारीरिक नहीं,
क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार शारीरिक नहीं,
पर गढ़ों को ढा देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्थ्य है।
हाँ, परमेश्वर के द्वारा सामर्थ्य, ईश्वरीय सामर्थ्य से परिपूर्ण है। वो अधिकार है हमारे पास। चेलों को क्या अधिकार था? चेलों के पास यही अधिकार था। वो हथियार थे जो शारीरिक नहीं थे, पर गणों को ढा देने के लिए ईश्वरीय सामर्थ्य से परिपूर्ण थे वो अधिकार जो चेलों के पास थे। और चेलों को बताया था कि हमको झील के उस पार जाना है। Praise the Lord. दूसरा आपका दूसरा पतरस एक का तीन पढ़िए, तीन और चार।
क्योंकि उसकी ईश्वरीय सामर्थ्य ने सब कुछ जो जीवन और भक्ति से संबंध रखता है हमें उसी की पहचान के द्वारा दिया है।
दिया है, किसने दिया है? हेलो, किसने दिया है?
परमेश्वर।
ईश्वरीय सामर्थ्य ने। दूसरा कुरिन्थियों दस का चार क्या कहता है कि हमारे पास ईश्वरीय सामर्थ्य है जिसकी वजह से हम गणों को ध्वस्त कर सकते हैं। उसी ईश्वरीय सामर्थ्य से, उसी ईश्वरीय सामर्थ्य ने हमें भक्ति और जीवन से संबंधित सब कुछ दे दिया है।
आमीन।
और क्यों दिया है? इसका चौथा पढ़ो, चौथा,
जिस जिनके द्वारा उसने हमें
जिनके द्वारा, किसके द्वारा? इस सामर्थ्य के द्वारा। हाँ जी, जिनके द्वारा,
उसने हमें बहुमूल्य और बहुत ही बड़ी प्रतिज्ञाएं दी है,
हाँ, बहुमूल्य है और प्रतिज्ञाएं दी हैं। आगे,
ताकि इनके द्वारा तुम उस सड़ाहट से छूटकर जो संसार में बुरी अभिलाषाओं से होती है, ईश्वरीय स्वभाव के समभागी हो जाओ।
हाँ, ये ईश्वरीय सामर्थ्य के द्वारा हमें प्रतिज्ञाएं क्यों मिली हैं? ताकि हम वो सड़ाहट से छूट जाएं जिससे परमेश्वर हमें लेकर आया है। वो जो संसारिक सड़ाहट है जिससे हम छूट के आए हैं, वो दोबारा हम पर कब्जा ना करे। Praise the Lord. इसीलिए जरूरी है कि हम रोज प्रार्थना करें, रोज वचनों में मनन करें, वचनों को पढ़ें, संगति में रहें और गवाही दें।
अगर हम गवाही नहीं देते मेरे भाई मेरी बहन, यशायाह तैंतालीस का दस, सॉरी तैंतालीस का दस,
यहोवा की यह वाणी है, तुम मेरे साक्षी हो और मेरे दास हो।
तुम मेरे साक्षी हो। किस लिए उसने बनाया आपको? गवाह।
गवाह।
यहोवा की वाणी है कि तुम मेरे साक्षी हो। अगर हम उसके साक्षी नहीं हैं, अगर हम रोज उसकी साक्षी नहीं देते हैं, अगर हम रोज उसकी गवाही नहीं देते हैं, उसका सामर्थ्य जो ईश्वरीय सामर्थ्य है जो हमारे दिया गया है वो काम नहीं करेगा। हेलो, पूरा पढ़ो, जल्दी पढ़ो बेटा।
तुम मेरे साक्षी हो और मेरे दास हो, जिन्हें मैंने इसलिए चुना है कि समझकर मेरी प्रतीति करो।
हाँ,
और यह
समझ कर मेरी प्रतीति करो, क्योंकि जब तुम गवाही दोगे तो ही समझ तुम्हारी खुलेगी। हेलो, आप बताते हैं ना अपने पिता के, मेरे फादर ये करते हैं, मेरे पापा ये करते हैं, मेरी मम्मी ये करती हैं।
हालेलुया
Praise the Lord. जितनी बार आप अपने माँ बाप के बारे में बताते हैं, आप माँ बाप को समझने लगते हैं। Bible क्या कहती है? यहोवा कहता है कि तुम मेरे गवाह हो, और इसलिए गवाह हो कि तुम समझ कर मुझसे प्यार करो। और जब आप गवाही देंगे और जब आप समझ कर उससे प्यार करेंगे, तब ही परमेश्वर का जो ईश्वरीय सामर्थ्य आपको दिया गया है ना, वो अद्भुत रीति से आपके जीवन में काम करने लगेगा।
हालेलुया
इसलिए चार चीजें बहुत जरूरी हैं। आप समझते हैं नौकरी करना बहुत जरूरी है, धंधा करना बहुत जरूरी है, लेकिन ये चार चीजें करिए, आपका धंधा अद्भुत आशीष पाएगा,
आमीन, हालेलुया।
आपको गिरने नहीं देगा आपका धंधा। इन चार चीजों के साथ आप मसीह जीवन जिए, मैं आपको सच कह रहा हूं, चैलेंज करता हूं, आप ऐसा आशीष पाएंगे, बरकत पाएंगे अपने जीवन में। आपको रोकने वाले जो गढ़ है ना, वो ध्वस्त हो जाएंगे। Praise the Lord. क्या करते थे पुराने प्रेरितों के काम, एक्ट्स टू फोर्टी टू, जो पुरानी पहली सदी के जो सेवक थे, जो विश्वासी थे, वो क्या करते थे आपको पता है? वो दिन भर क्या करते थे, उनका क्या काम था? एक्ट्स दो बयालीस पढ़िए बेटा।
और वे प्रेरितों से शिक्षा पाने और संगति रखने और रोटी तोड़ने और प्रार्थना करने में लौलीन रहे।
हाँ, आमीन, हालेलुया। वो जो पहली सदी के थे, जो विश्वासी थे, जो विश्वास में बढ़ जाते थे, जो उनके संग जुड़ जाते थे, वो रोज शिक्षा पाने,
हालेलुया।
संगति
संगति करने, रोटी तोड़ने और प्रार्थना करने में क्या रहते थे?
लवलीन रहते थे।
लवलीन रहते थे। उसी वही काम था उनका। हमें लवलीन रहना है। ये पार्ट टाइम जॉब नहीं है। ये पार्ट, आप मसीहत को पार्ट टाइम मत समझिए कि संडे के संडे आए, प्रार्थना की, पास्टर से प्रार्थना कराई और हो गया हमारा काम। नहीं, ये पूरा समर्पण चाहिए इसमें। अगर आपको मसीह चाहिए, अगर आपको उद्धार में उद्धार चाहिए, अगर आपको यीशु चाहिए मेरे भाई मेरी बहन, इन चार चीजों के संग, समर्पण के संग आपको रहना है। और आप फिर देखिए आपकी मुसीबतें, फिर देखिए आपकी बीमारी, फिर देखिए किस तरीके से आप खुद देखेंगे कि आप किस तरीके से आशीष पा रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप ये ये, ये चार चीजें करेंगे तो आप बीमार नहीं होंगे, आपके जीवन में कठिनाई नहीं आएगी, लेकिन आपके जीवन में कठिनाई आएगी और परमेश्वर उसका समाधान देगा, परमेश्वर उसका समाधान देगा और आप अंदर से मजबूत होते जाएंगे। रोज आप मजबूत होंगे। आप वचनों को गलत समझते हैं, आप समझते नहीं हैं, आप वचनों से भागते हैं। Praise the Lord. इसलिए वो कह रहा है कि अगर तुम मुझसे नहीं जुड़ोगे, यूहन्ना पंद्रह का चार, यूहन्ना पंद्रह का चार वो कहता है अगर तुम मुझसे नहीं जुड़ोगे। यहां पर वो चेतावनी दे रहा है यीशु मसीह, यीशु मसीह चेतावनी दे रहा है। यूहन्ना पंद्रह का चार पढ़िए,
तुम मुझ में बने रहो।
तुम मुझ में बने रहो, ये आदेश है उसका, ये यीशु का आदेश है। तुम मुझ में बने रहो और मैं तुम में।
तुम
जैसे डाली यदि दाखलता में बनी ना रहे तो अपने आप से नहीं फल सकती। हम अपने आप से नहीं फल सकते, हम अपने आप जिंदगी नहीं जी सकते, हमें उसकी जरूरत है।
आमीन, हालेलुया,
किसी को मत देखिए, अपने आप को देखिए। मेरा पड़ोसी ये नहीं कर रहा है, मेरी आंटी ये नहीं कर रही, मेरी सहेली ये नहीं कर रही है। आप अपने आप को देखिए, आप क्या कर रहे हैं।
आमीन।
अपने आप को मजबूत करिए, अपनी आपकी सहेली भी मजबूत हो जाएगी, आप भी मजबूत हो जाएंगे, आपका पति मजबूत हो जाएगा। जैसे डाली यदि दाखलता में बनी ना रहे तो अपने आप से नहीं फल सकती, वैसे ही तुम भी यदि मुझ में बने ना रहो तो नहीं फल सकते। ये चेतावनी है।
आप नहीं फल सकते। और यीशु मसीह में बने रहने के लिए चार चीजें करना रोज की बहुत जरूरी है। अगर आप चाहते हैं यीशु मसीह में बने रहें, आपको रोज प्रार्थना करनी है, आपको रोज Bible पढ़नी है, आपको रोज संगति में रहना है, आपको रोज गवाही देनी है। अगर ये चार चीजें आप नहीं कर सकते तो आप बता, मैं आपको सच कह रहा हूं, चर्च मत आइए, कोई फायदा नहीं होने वाला। कभी कोई चंगाई मिल गई, कुछ हो गया, चलो ठीक है, ये पैसा वैसा कहीं और लगाइए आप। दान दशांश भी जो यहाँ देते हैं मत दीजिए, क्योंकि फायदा नहीं होने वाला, नहीं होने वाला फायदा अगर आपको इसी तरह जिंदगी जीनी है। मैं आपको सच कह रहा हूं, चेतावनी है दिए। यूहन्ना पंद्रह का चार एक चेतावनी है, उसकी आज्ञा है, अगर तुम मुझ में नहीं बने रहोगे तो नहीं फल सकते। और अगर हमें यीशु में बनना है तो हमें रोज जीना है उसके साथ। उसका वचन हमें शुद्ध करता है। इसका तीसरा निकाले यूहन्ना पंद्रह का तीन, पंद्रह का तीन।
तुम तो उस वचन के कारण जो मैंने तुमसे कहा है शुद्ध हो।
आमीन। हम किसकी वजह से शुद्ध हैं? उस वचन की वजह से जो उसने कहा है। और अगर वचन ही हमारे जीवन में नहीं है और अगर वचन ही के अनुसार हम नहीं चल रहे हैं, आप नहीं बन सकते। चाहे मेरा बच्चा हो, चाहे मेरी पत्नी हो, चाहे मेरा बाप हो, चाहे कोई भी हो, Bible के अनुसार अगर आप नहीं चल सकते, वचन के अनुसार अगर आप नहीं चल सकते, मेरे भाई आप अपने आप को धोखा दे रहे हैं। आपको इसके लिए कैसे समय निकालना है, it's up to you. और आप कोई एहसान नहीं कर रहे हैं। ये चार चीजें आपको रोज करनी है। हालेलुया। अब जो यहां पर चेले थे, अब ये चेले, उन्होंने उसने कहा, यीशु मसीह ने कहा, अतः आओ झील के उस पार चलें, और नाव खोल दी। परंतु जब वे नाव खेते हुए आगे बढ़ गए तो यीशु मसीह सो गया, क्योंकि यीशु मसीह ने अधिकार दे दिया था। और झील पर बड़ी भयंकर आंधी आई, नाव में पानी भरने लगा और उनका जीवन खतरे में पड़ गया। Praise the Lord. मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, उनका जीवन खतरे में किस तरह पड़ा? तूफान आने से या नाव में पानी भरने से? हेलो, उनका जीवन, चेलों का जीवन खतरे में कैसे पड़ गया? तूफान आने से या नाव में पानी भरने से? हेलो, हाँ जी, नाव में पानी भरने से। Praise the Lord. तूफान से नहीं, नाव में पानी भरने से।
मेरे भाई, आप एक मसीह जीवन एक नाव की तरह है, और जो हमें जो हमें इस संसार में लेकर चलना है, संसार में तो हमें रहना है, हम संसार से अलग नहीं हो सकते। आप एक नाव की तरह हैं, आपको संसार में रहना है, आपको बस ये देखना है कि संसार का पानी आपके अंदर ना आए।
Hallelujah.
Praise the Lord. आपको यह चौकन्ना रहना है कि संसार मेरे अंदर ना आए। जिस दिन संसार आपके अंदर आ गया आप डूब जाएंगे। हेलो, पानी अंदर ना आए। संसार के अंदर तो चलना है, उसके बिना आप नहीं रह सकते क्योंकि संसार में है। लेकिन आपको ये चौकन्ना रहना है कि संसार आपके अंदर ना आए, संसार आपके बच्चों के अंदर ना आए, संसार आपके रिश्तों के अंदर ना आए। और इसीलिए ये चार चीजें मैंने आपको बताई हैं। अगर रोज आप प्रार्थना में रहेंगे, रोज आप Bible पढ़ेंगे, वचनों को मनन करेंगे, रोज आप संगति में रहेंगे, प्रभु की संगति में रहेंगे, रोज आप गवाही देंगे, ये चीजें, पानी आपके अंदर नहीं आएगा, आपकी नाव में पानी नहीं आएगा। Praise the Lord. क्योंकि ये चारों चीजें आपके आत्मिक मनुष्यत्व को मजबूत कर रही हैं। रोज रोज आप अंदर से मजबूत हो रहे हैं, वो वचन काम कर रहे हैं रोज। और जब रोज आपका अंदरूनी मनुष्यत्व मजबूत हो रहा है तो आप जानते हैं कि कौन सी गलत चीज है, कौन सी गलत चीज है जो मुझे निकालनी है। आप सामने खड़े हो जाएंगे। Praise the Lord. कभी आपने कहा है बीमारी से, कभी आपने कहा है दुख से कि है दुख, है बीमारी, मैं तेरे सामने खड़ा हूं, तू मेरे घर में नहीं आ सकती। क्यों? क्योंकि मेरा घर एक मंदिर है, मेरा घर परमेश्वर का मंदिर है, तू अंदर नहीं आ सकती। किसी गंदे जानवर को अंदर आने देंगे आप घर में? कोई गंदा जानवर आपके घर में आने की कोशिश करेगा, आप दरवाजे पे खड़े होंगे कि नहीं होंगे? क्यों? क्योंकि आपको पता है इसी तरीके से बीमारी आए खड़े हो जाइए, दुख आए मुसीबत खड़े हो जाओ दरवाजे पे, नहीं, नो आउट। अपने अधिकार का उपयोग करो, यीशु को मत बुलाओ, अपने अधिकार का उपयोग करो जो परमेश्वर ने आपको दे दिया है। लेकिन वो अधिकार आपके जीवन में कब काम करेगा, वो ईश्वरीय सामर्थ्य आपके जीवन में कब काम करेगा? जब आप एक मसीह जीवन जिएंगे।
जब आप मसीहत के साथ, एक पूरे विश्वासी के साथ आप जिंदगी जिएंगे। Praise the Lord. तूफान से खतरा नहीं था, खतरा किससे हुआ? पानी से। शैतान आपको हिलाएगा, शैतान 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 आपको दिखाएगा, अरे बिजनेस ठप हो गया, हर जगह खत्म हो गया, प्राइस बढ़ रहे हैं पेट्रोल के, डीजल के, ये बढ़ गया, वो बढ़ गया, खत्म। आपके सामने चट्टान की तरह मजबूत खड़ा कर देगा आपकी समस्याओं को, और आपको आपको बोलेगा कि अब तेरा कुछ नहीं हो सकता। लेकिन अगर उसका वचन आपके अंदर होगा ना मेरे भाई, शैतान आपका कुछ नहीं कर सकता है, क्योंकि जो कल है वो आशीष लेने वाला है, आशीष देने वाला है, और उस कल को बनाने वाला मेरा प्रभु यीशु है। वो जो कल आने वाला है उसको किसने बनाया है? मेरे और आपके यीशु ने। और वो मुझे सब कुछ दे चुका है। Praise the Lord. Hello, ये वचन आपके जीवन में, देखिए मैं आपको फिर बता दूं, अगर आपने Bible पढ़ी है, आप में से कई कम हैं जो Bible को पूरी तरीके से जानते हैं, बहुत कम है, क्योंकि आप Bible को रोज नहीं पढ़ रहे हैं। अगर आप पुराना नियम पढ़ते हैं तो आपको पता होगा, जिन दुष्ट आत्माओं ने कैन का साथ दिया, बिलाम का साथ दिया, अबशालोम का साथ दिया, कोरा वंशियों का साथ दिया, अमालेकियों का साथ दिया, जिन दुष्ट आत्माओं ने पुराने नियम में, वही दुष्ट आत्माएं आज नए नियम में मसीहों का मसीहों को लुभाने के लिए, मसीहों को भ्रष्ट करने के लिए आ रही हैं। ये चेतावनी बता रहा हूं मैं आपको। आप नहीं जानते हैं कि शैतान क्या क्या बना रहा है, शैतान आपसे कितने गलत काम करवा करवा सकता है, आप नहीं जानते हैं। आप अपने आप को मजबूत मत समझिए, आपको मजबूत दिन पर दिन कौन मजबूत करेगा? ये चार चीजें हैं। काम हो या ना हो, एक मुझे प्रार्थना करनी है तो करनी है। मुझे बहुत दुख होता है, बहुत दुख होता है, इतने सालों से हम प्रभु में हैं, फिर भी हम प्रार्थना को वैल्यू नहीं देते हैं, फिर भी हम कलीसिया को वैल्यू नहीं देते हैं, फिर भी हम प्रभु की गवाही को, संगति को महत्व नहीं देते हैं।
संगति में रहना बहुत जरूरी है। रोज अपनी संगति में रहिए, चाहे उसके लिए आपको किसी घर जाना पड़ा, अच्छी संगति के लिए जाइए, प्रार्थना में रहिए, स्तुति करिए, आराधना करिए। इसलिए वो क्या कहता है, बड़ी भयंकर आंधी आई, नाव में पानी भरने लगा और उनका जीवन खतरे में पड़ गया। तब उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा, है स्वामी, हम नाश हुए जाते हैं। और उसने उठकर आंधी और उठती हुई लहरों को डांटा, वे थम गई और शांति छा गई। उसने उनसे कहा, तुम्हारा विश्वास कहाँ है? Praise the Lord. क्या पूछा यीशु मसीह ने? क्या पूछा यीशु मसीह ने? ये नहीं पूछा अरे पतरस तुझे लगी तो नहीं, अरे अंद्रियास तू ठीक है ना, अरे फिलिपी, तदय, बर्तुलेमे, जॉन, यूहन्ना, याकूब, तुम लोग ठीक हो? उसने कहा तेरा विश्वास कहां है? प्रभु मेरे भाई मेरी बहन आपसे वही पूछता है कि मैं तुझे सब कुछ दे चुका हूं, तेरा विश्वास कहां है? तेरा विश्वास कहां है? Praise the Lord. आपका विश्वास कहां है? क्योंकि विश्वास का वरदान वो दे चुका है। दूसरा दूसरा पतरस पहला का पहला पढ़िए। क्योंकि विश्वास का वरदान यीशु मसीह ने जब हमको चुना है, जब उसने अपना बनाया है, वो हमें दे चुका है, हमें लेने की जरूरत नहीं है। तेरे पास क्या है, मेरे पास क्या है, ये जानने की जरूरत है कि हमारे पास, हम जब मसीह हैं, हमारे पास है क्या। आप क्यों आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं? क्योंकि आप जानने की कोशिश ही नहीं करते कि मेरे पास क्या है। कुछ भी पूछिए, मैं क्या करूं, ये नहीं होता मुझसे, घर में ये प्रॉब्लम है मुझसे। अरे ये छोटी छोटी प्रॉब्लम आपको रोकेंगी प्रभु से बढ़ने में, प्रभु में बढ़ने से, तो आप मसीह क्यों बने फिर? क्या लिखा है? शमौन पतरस की ओर से जो यीशु मसीह का दास और प्रेरित है, उन लोगों के नाम जिन्होंने हमारे परमेश्वर और उद्धारकर्ता यीशु मसीह की धार्मिकता से हमारा सा बहुमूल्य विश्वास प्राप्त किया है। जो विश्वास पतरस के पास था वही विश्वास हमारे पास है, लेकिन हमें यूज करना है। आप यूज कब करेंगे? जब आप उस जीवन को जिएंगे।
Hello, praise the Lord. जब आप उस जीवन को जिएंगे जो यीशु मसीह आप दे चुका है, जब आप उस तरीके का जीवन जीने लगेंगे, वो विश्वास का वरदान जो परमेश्वर ने आपको दिया है, वो सामर्थ्य जो परमेश्वर ने आपको दिया है, वो अधिकार जो परमेश्वर ने आपको दिया है, उसको अपने आप यूज होने लगेंगे। तब आप बोलेंगे वो होगा, तब आप बोलेंगे और लोगों को चंगाई मिलनी शुरू हो जाएगी अपने आप। अपने आप आपको दर्शन आएंगे, अपने आप आप भविष्यवाणी करने लगेंगे, अपने आप, किसी को करने की जरूरत नहीं, अपने आप परमेश्वर अपने आप देगा आपको। लेकिन वो क्यों नहीं दे पा रहा है? क्योंकि वो जीवन आप नहीं जी रहे हैं। Praise the Lord. रोज की प्रार्थना में धन्यवाद करिए कि हमें परमेश्वर ने क्या दिया है, क्या दिया है हमको। जो परमेश्वर कहता है वो करिए, करिए। नहीं करेंगे नुकसान आपका है और किसी का नहीं है। आप ही का नुकसान है, किसी का नहीं है। मैं आपको बता बता रहा हूं, लास्ट में जब आप एनालाइज करेंगे कि किसका नुकसान हुआ, तो आप देखेंगे सारा नुकसान आप ही का हुआ है और किसी का नहीं नुकसान है। ना आप कलीसिया का नुकसान कर सकते हैं, ना आप पास्टर का नुकसान कर सकते हैं, ना प्रभु का। अल्टीमेटली नुकसान आप ही का है। और उसके वचन में ही सामर्थ्य है, उसके वचन के अनुसार चलेंगे तो आप उसकी सुरक्षा को पाएंगे, उसके बाड़ा को पाएंगे, वो आपको लेके चलेगा। Praise the Lord. मैंने अभी जूम मीटिंग में एक प्रार्थना बताई थी, जो नहीं आए मैं उनको बताना चाहता हूं। भजन संहिता इक्यानवे दस और ग्यारह, ये रोज आप करिए, लिख लीजिए इसको। भजन संहिता इक्यानवे दस और ग्यारह, उसमें लिखा हुआ है कि कोई भी विपत्ति तुझ पर नहीं आ पड़ेगी, कोई भी दुख तेरे डेरे के नजदीक नहीं आएगा, क्योंकि मेरा परमेश्वर, क्योंकि तेरा परमेश्वर अपने स्वर्गदूतों को आज्ञा देगा कि वो तेरी हर मार्ग में रक्षा करे। Praise the Lord, hallelujah. जैसे मैंने इनको बताया था, आपको बताता हूं, इस प्रार्थना को अपना बना लीजिए, अपना बना लो। अब जैसे मैं बोलता हूं इसको समझने की कोशिश करो, जैसे मैं बोलता हूं इसको सुनो। ये प्रार्थना आपको कैसे करनी है, रोज दिन में जितनी बार कर सकते करो, बस में जाते हुए करो। धन्यवाद पिता परमेश्वर, आपने मुझे चुना है, मैं आपका दास हूं, आपने अपनी आत्मा मुझे दी है, आपने नई सृष्टि में रचा है मुझे, आपने मुझे अपना पुत्र बनाया है, इसलिए मैं विश्वास करता हूं कि कोई भी विपत्ति मुझ पर नहीं आएगी, कोई भी दुख मेरे डेरे के नजदीक नहीं आएगा, क्योंकि मेरा परमेश्वर अपने स्वर्गदूतों को मेरे लिए आज्ञा देगा कि वो मेरी हर मार्ग में रक्षा करें। आमीन। इस तरीके से रोज प्रार्थना करिए, मोटरसाइकिल में जाइए, कर दिए, करते जाइए। मैं सच कह रहा हूं, आप नहीं जानते हैं कि मैं आपका एक पास्टर ही नहीं हूं, आपका पिता हूं। मैं आप लोगों के लिए कितना सोचता हूं आप सोच नहीं सकते। ये मेरा काम है। मेरे बच्चे किस तरीके से आत्मिक रूप में आगे बढ़ें, क्योंकि मैं आपको सच बता रहा हूं, अगर आप नहीं रहे तो आप यहीं रह जाएंगे। प्रभु का दिन बहुत नजदीक है, वो आने वाला है। इसलिए जैसे मैंने आपको प्रार्थना बताई है, रोज करिए, अंगीकार करिए कि मैं कौन हूं, मैं यीशु मसीह में कौन हूं, मैं प्रभु के लिए कौन हूं, मेरे अंदर क्या है, और विश्वास करिए कि अब कोई भी विपत्ति मुझ पर नहीं आ पड़ेगी, कोई भी दुख मेरे डेरे के नजदीक नहीं आएगा, क्योंकि मेरा परमेश्वर अपने दूतों को, अपने स्वर्गदूतों को आज्ञा देगा कि वो मेरी हर मार्ग में रक्षा करें। आमीन। मान लीजिए आपका बच्चा प्रार्थना नहीं कर रहा है, अपने बच्चे का नाम लेके ऐसी प्रार्थना करिए। अगर आपका पति प्रार्थना नहीं कर रहा, बीमार है, अपने पति का नाम लेकर प्रार्थना करिए। Praise the Lord. समझिए आप, या समझाऊं वो प्रार्थना करके। अभी जैसे मेरे बेटे का नाम है अमितेश, और वो बिजी है, वो नहीं कर रहा प्रार्थना, मान लीजिए, तो मैं क्या कहूंगा, मैं कैसे प्रार्थना करूंगा कि पिता परमेश्वर धन्यवाद कि आपने मेरे बेटे अमितेश को चुना है और अपने पापों श्रापों से मुक्त किया है, अपनी आत्मा अमितेश को दी है, नई सृष्टि में रचा है और उसको पुत्र बनाया है। इसलिए मैं विश्वास करता हूं कि कोई भी विपत्ति अमितेश पर नहीं आएगी, कोई भी दुख अमितेश के डेरे के नजदीक नहीं आएगा, क्योंकि मेरा परमेश्वर अपने स्वर्गदूतों को अमितेश के लिए आज्ञा देगा कि वो उसकी हर मार्ग में रक्षा करें। अपने बच्चों के लिए करिए। अगर आपके बच्चे चर्च नहीं आ रहे हैं, परमेश्वर बुद्धि खोलेगा। उनका नाम लेकर अंगीकार करिए, श्रद्धा का नाम लीजिए, बाबू का नाम लीजिए। आप देखिए, आप तब्दीली पाएंगे उनमें।
उनके नाम में बहुत वो है, जिस तरह से यीशु मसीह के नाम में है, आपके बच्चे के नाम को परमेश्वर जानता है। और अपने लिए रोज प्रार्थना करिए। आप देखिए आपके जीवन का तरीका बदलेगा और आप आशीष पाएंगे। Praise the Lord, hallelujah. मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा होगा। कितनों ने सीखा है आज? Hallelujah, praise the Lord.